एलो आपको पुराने वीडियो अच्छे लग रहे होंगे अभी तक तीन वीडियो बन चुके हैं तो अभी आज का चौथा वीडियो अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दो यह न और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो विकॉस काफी इंपोर्ट तो reducing nature के ओपर question है था कि lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium इन पांचों को reducing nature के हिसाब से एंच करना है In fact question था which of the following is the best reducing agent? थीक है तो उससे पहले तो पहले reduction की definition देखते हैं तो 3-4 concepts में मिख्ज़ है तो पहली बाद है simple concept reduction reduction क्या होता है अगर आप किसी को electron देते हो मतलब अगर मैं electron ले लेते हूँ तो मेरा reduction हो जाते है reduction मतलब gain of electrons gain of electrons और opposite हो उसको oxidation oxidation मतलब using electrons तो gain of electrons को बोलते है reduction हो ना तो मान लो मेरे पास कोई specie है जिसका नाम में ने A रखा है ठीक है अगर आपने देखा कि इसके पास एक electron आ गया तो मैं बोलूँगा भाई A का reduction हो गया ठीक है अब यह electron किस ने दिया जिसने भी दिया उसका नाम में R रखता हूं तो मेरे पास एक R नाम का element है इसने अपना electron निकालके A को दे दिया तो R की वज़ा से A का reduction हुआ तो reduction तो हुआ A का R की वज़े से हुआ तो R का नाम रख दिया reducing agent यह बात समझ में आती है तो reducing agent कौन होता है जिसकी वज़े से दूसरे का reduction होता है हुआ और सामने वाले का reduction करने के बाद यह जो reducing agent है इसका oxygen हो हाँ मतलब जो को डियांक देक्र कि यह लोग सामने वाले को reduce कर देते हैं तो हई है कि इनसे यह बात है यह लोग reducing agents हैं, यह लोग सामने वाले को reduce कर देते हैं, तो अब सवाल है कि इन पांचों में सबसे अच्छा कौन है, कि यह question है, यह question है, यह question है, IIT में, IIT में हर जगा पे आचुका है, तीक है, अब मेरा पहला सवाल है, कि यह 5 reducing agents क्यों है, कौन अच्छा है, कौन बुरा है, तो देखो जी, इनकी configuration, जैसे अगर मैं lithium की configuration देखू, तो 1s2, 2s1, अगर मैं sodium की configuration देखू, 1s2, 2s2, 2p6, 3s1, अच्छा, अगर किसी को configuration नहीं आती, तो इसके उपर भी एक separate video बनाऊंगा, मैं don't worry, ठीक है, तो यह outermost shell में एक एक electron है, यह एक electron दिया जा सकता है, तो lithium भी electron देने में अच्छा है, sodium भी electron देने में अच्छा है, यह सब लोग electron देने में अच्छा है, और जो species electron देने में अच्छी होती है, तो वो ही तो सामने वाले को electron देगी है, तो reducing agent बनने के लिए requirement क्या है आप अपना electron किसी को दो कि कहते हो यह पांचों ही स्पीशीज लीथियम सोडियम पुटाशिम रूपीडियम सीजिम यह पांचों ही अपना electron दे सकती है तो यह पांचों ही reducing agents है अब अच्छा कौन बुरा कौन इसके लिए मैं periodic table का एक property use करोंगा तो उस पे जाने से पहले आप यह सब लिख लो पर दें रिडेक्शन क्या होता है गेर अफ इलेक्ट्रों रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है जो अपना electron निकाल के दूसरे को दे देता है reducing agent वह होता है जिसकी वजह से सामने वाले का reduction होता है तो इन में सबसे चान होना अची अब देखो हमको periodic table में चीज सिखाई गई थी है कि ऩचली ए या कि आस्वीकव्व को दाउन दे गुरूब साइज इंक्रीज़ लीठीयम का साइस बहुत चोटा है वासा है जबकि सीज्यों का साइज बहुत बढ़ा सा है अब जो साइज बढ़ होने से गहीत होता है ये शो बीछ में युपन अपकbrand इन दोनों की बीच पर इस्टेंस बढ़ जाते जब की लिथीएं में न्यूक लिएस उलटर मोस्त कि बीच के सब्सक्राइब करें सेसिएम की केस में मोर डिस्टेंसी होने की वज़े से वोर्स ओट्राक्षण इस लेस पोर्स ओप ट्राक्षण इस लेस जब की लिथियम में तो अगर मुझे इलेक्ट्रॉन को निकालना है तो मुझे यह फॉर्स को तोड़ना पड़ेगा ठीक है तो अगर फॉर्स आसान होगी तूटने में तो मेरे लिए जाधा आसान होगा अगर फॉर्स है तो मेरे लिए इस इलेक्ट्रॉन को निकालना बड़ा असान है तो टेक्निकली स्पीकिंग सीजियम का इलेक्ट्रॉन निकालना इन पांचों में सबसे असान होता है इसको आयोनाईजेशन इंथैल्पी भी बोलते हैं इस टॉपिक पे भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा वि इसका टेक्निकल देवीनेशन देखेंगे बड़ अभी समझने वाला डेवीनेशन सुन लो भाई मुझा एक इलेक्ट्रॉन निकालना सबसे आूट्रमोस्ट एलेक्ट्रॉन को निकालने में कितनी नर्जी लगेगी वो बता दो और मिनिममम एनर्जी बताना कि बस इतनी द अब इसके उपर पूरा discussion करेंगे हम लोग तो आप पहले तो यह लिखलो कि ideally हमको ऐसा लगा कि सीजियम का इलेक्ट्रोन निकालना सबसे असान है तो सीजियम अपना इलेक्ट्रोन निकालके सबसे असानी से किसी को दे सकता है तो सीजियम को सबसे अच्छा होना चाहिए था बट निकला लीथियम अब इसके उपर discussion करेंगे ठीक है अब ध्यान से देखो कि यह जो रिडियूसिंग कि नेचर वाली बात है न यह हमेशा एक्वास मीडियम में बात की जाती है तो बैसीकली किसके दो बड़े स्टेप से ज्यान से सुनों को वह कौंसे स्टेप से जैसे अधर अपन लिथियम एक्जामपल है तो लीथियम पहले तो अपना एक रिलीज करेंगा देखो कुछ बुक्स में इसके तीन स्टेप भी लिखे होते हैं पहले हम लोग लीथियम सॉलिड से उसका गैस बनाते हैं कि क्या को स्टेप मैं एक्स्क्लूड करना हूं इस अपने एक यॉलेक्ट्रों निकाला और फिर यह जो लीथियम प्लस है यह वाटर के साथ कि हाई डरेशन करता है हाई डरेशन मैंने स्टॉपिक में कवर किया था लास्ट वीडियो में तो अगर आप को अगर स्ट यदर है बहला देमें पहुआ काफिश सरी इस प्लाइसा प्लाइ वीडियो निवर डेख लो तो अब ध्यान से सुनों ये दोनों स्टेप्स को मिला के हम देखेंगे कि कौन जादा अच्छा है तो अगर मैं पहले स्टेप की बात करूँ तो पहले स्टेप में सीजियम जीतिया है दो शीजियम का उलकर निकालना काफी असान है एस कंपेड तो लिटियम थीएओ बड़ जब सीजियम का इलेक्टरों निकला और शीयम प्लस बना तो तो बिकॉस अफ लो चार्ज देंसीटी सीजियम की हाइडरेशन उतनी नहीं होई तो यह स्टेप सेकेंड स्टेप इस नॉट इस सीजियम ऑन्द कॉंट्री लिथियम का पहला स्टेप तो उतना ग्रेट नहीं था बट लीथियम का दूसरा स्टेप एक्सेप्शनली अच्छा हो गया लिथियम के छोटे साइज की वज़े से वेरी हाइड चार्ज देंसीटी वेरी हाइड चार्ज देंसीटी की वज़े से बहुत ज्यादा हाइडरेशन हुआ है ठीक है लिथियम के इस में हम लोग बोलते हैं एक्सेसिव हाइडरेशन टीक है एक्सेसिफ हाइड्रेशन होने की वज़े से इतनी एनरजी निकली सेकेंड स्टेप में कि पहला स्टेप उतना अच्छा नहीं भी था ना तो भी दूसरा स्टेप ने सब चीजों को कवर कर लिए कि है तो पहला स्टे přिजियल का लगा दोड़ा से अच्छा था दूसरा स्ट अच्छा है ली तियम का बहुत ज्याधा उच्छा था और दूसरा स्टे DOES अफॉ पर लीधियम का बहुत बिजनस प्रॉफिटेबल हो गया चलो पने एक ग्जामपल लेते हैं रिलाइंस जी होगा जी हो ने शुरू में एक दो साल खूप फ्री में बाटा सबको फ्री में दिया तो पहला स्टेप उसका फेवरेबल नहीं था फ्री में बाटने मतलब लॉस बट उसको यह पता था कि दो साल बाद मैं इसको मॉनिटाइज करूँगा इस पर पैसे लेना शुरू करूँगा तो इवेंचुली मेरा बहुत ज्यादा प्राफिट हो जाएगा तो मल्टिपल स्टेप्स अगर किसी प्रोसेस में हो तो पहला स्टेप अगर वीक हो भी न तो भी अगर दूसरा स्ट है बहुत स्ट्रोंग हो बहुत ही अच्छा हो हाईली एक्जो थर्मिक तो काम हो जाता है तो लीथियम को बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट किस स्टेप ने बनाया पहले स्टेप ने नहीं एक्सेसिव हाइड्रेशन तो पहले चीज आपको याद हो जानी चीए लीथियम में सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कौन है लीथियम इन फैक पूरे प्रियॉड टेवल में सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कौन है लीथियम इसके उपर में डिस्कुशन करेंगे कि पूरे प्रियॉड टेवल में सबसे अच्छा क्यों फिलहाल इस ग और नीट दोनों में क्वेशन आ चुका है तो इसको अच्छे से याद कर लो और बेटा जैसे मैं हर वीडियो में बोलता हूं प्लीज नोट्स बनाओ आयोव आपको ये वीडियो पसंद आ रहे होंगे चलिए आज के लिए इतना ही अभी नेक्स्ट वीडियो लेकर मैं बहुत ही जबर्दस कॉंसेट लेकर वापिस आता हूं चल थांक यू